Hello guys, welcome to Coders Path. So आज हम एक प्रोग्राम डिज़ाइन करेंगे। प्रोग्राम होगा कि अगर कोई नंबर दिया जाए, मान लीजिए जैसे वन टू थ्री फोर, तो इसके जो इंडिविजुअल डिजिट्स है उसे हमें वर्ड में प्रिंट आउट कराना है, ठीक है। जैसे ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया। तो बेसिकली हम क्या लॉजिक यूज़ करने वाले हैं, ये लॉजिक होगा कि, और हमें इसे सीरीज़ में प्रिंट आउट कराना है। इसका मतलब कि वन, जैसे ये जो लेफ्ट टू राइट जाना चाहिए, मतलब जैसे वन टू थ्री फोर ऐसे प्रिंट आउट होना चाहिए, ना कि फोर थ्री टू वन, ठीक है। तो इसे हम कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे? सो, सबसे पहले हम जो कंसेप्ट लगाने वाले हैं वो होगा, इसको हम पहले रिवर्स नंबर, इस नंबर को हम पहले रिवर्स करेंगे, ठीक है। और दूसरा जो लॉजिक है, हम स्विच केस का यूज़ करेंगे। अब कैसे मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अब देखिए ये जैसा नंबर है, ये अगर रिवर्स कर दे तो इसका हो जाएगा फोर थ्री टू वन। अब क्या करेंगे, अब हम इस फोर थ्री टू वन का हम क्या करेंगे, रिमाइंडर निकालेंगे। और रिमाइंडर तो पीछे से ही निकलता है, तो ये निकल गया वन, तो मतलब आ गया फर्स्ट नंबर। तो इसे हम प्रिंट आउट कराएंगे वर्ड में। तो वर्ड में प्रिंट आउट कराएंगे मतलब स्विच केस में कंडीशन हम पास करेंगे कि अगर इस नंबर का इस नंबर का रिमाइंडर जो भी हो वो उस केस पर जाए, और उस केस का आ, केस में हम अपना जो भी जैसे वेरिएबल लिखे रहेंगे तो वो डिस्प्ले करा देगा, जैसे ज़ीरो वन टू थ्री, ऐसे हर एक आइट्रेशन में हमें करना है हर एक रिमाइंडर के लिए, ठीक है। तो चलिए प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं, तो आपको अच्छे से और समझ में आएगा, ठीक है। ओके गाइस, तो सबसे पहले हम प्रोग्राम डिज़ाइन करते हैं। तो सबसे पहले हम हेडर फाइल डिक्लेयर करते हैं ना, तो S T D I O dot H, then the main function. Okay, so एक नंबर मांगेंगे हम यूज़र से, स्कैन एफ से उसका इनपुट पास करते हैं, then एक छोटा सा प्रिंटफ स्टेटमेंट। ओके, अब इसके बाद हमें क्या करना है, इस नंबर का, जैसे मैं आपको यहाँ पे एक कमेंट लिख देता हूँ, जो भी नंबर होगा means one two three four, इससे हम क्या करेंगे, इसे हम फोर थ्री टू वन में बदलेंगे। इसका मतलब इसका पहले सबसे पहले हमें रिवर्स फाइंड आउट करना है, ठीक है। और ये जो नंबर है हमें हमने एन में स्टोर किया है ना, अब इसके बाद से रिवर्स होगा, इसे हम कोई अलग कंटेनर में स्टोर करेंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ आ, एक मिनट एक मिनट, इसे मैं स्टोर करूँगा एस में, ठीक है, आई बात समझ। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम इसका रिवर्स फाइंड आउट करते हैं। ओके, तो while loop then n is greater than zero. Okay, तो रिवर्स फाइंड आउट करने के लिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो सबसे पहले हम रिमाइंडर निकालेंगे इसका, इस नंबर का, और उसे हम स्टोर करेंगे किसी वेरिएबल are में। रिमाइंडर हम मॉड्यूलो ऑपरेटर से निकालते हैं और टेन का यूज़ करके डिवाइड करके, ठीक है। ओके, are को हमने डिक्लेयर कर दिया। इसके बाद से हम एक फार्मूला लगाते हैं, जो फार्मूला होता है s into ten plus r. Okay, और ये जो s की जो वैल्यू है हम ऊपर गार्बेज वैल्यू के तौर पर इनिशियलाइज कर देते हैं ज़ीरो। तो हर एक आइट्रेशन में रिमाइंडर प्लस होती जाएगा और हमारा जो एट लास्ट है वो वैल्यू s में स्टोर हो जाएगा। अब जो n है वो हम बार बार इस नंबर को तोड़ेंगे, है ना, मतलब अगर फोर का काम ख़त्म हो गया, ये फोर रिमाइंडर निकल गया, तो अब इसे हटाने के लिए हम क्या करेंगे, इसका हम यूज़ करेंगे, मीन्स इस नंबर को हम टेन से डिवाइड करेंगे, इसका क्वोशेंट आएगा, तो ये नंबर ब्रेक होते जाएगा, ब्रेक होते जाएगा, ब्रेक होते जाएगा, एट लास्ट एक ऐसा पोजीशन आएगा जहाँ पे ये वैल्यू जो है ये ज़ीरो के बराबर आ जाएगा और ये जो वैल्यू पे टूट जाएगा और हमारा जो रिवर्स नंबर है वो फोर थ्री टू वन के रूप में मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपको ये रिवर्स नंबर का कंसेप्ट अगर आपको क्लियर नहीं है तो आप पहले वाले वीडियो में मेरे जा सकते हो, उसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो चलो स्विच केस के तरफ बढ़ते हैं। तो जो भी अब हमारा क्या है यहाँ पे सिचुएशन आ गई, जो एस जो है इस कमेंट में लिख लेता हूँ, एस में हमने स्टोर कर दिया है the reversed number means four three two one. Okay, एक एग्जांपल के तौर पर मैंने ले लिया। अब देखिए, अब मैं क्या करूँगा, इसका जो है इसका मैं रिमाइंडर फाइंड आउट करूँगा फिर से, क्योंकि हमें क्या करना है कि हमें करना क्या है, मैंने आपको क्या बोला कि इस नंबर का हमें वर्ड में प्रिंट आउट करना है ना, तो वन को वन पहले लिखूंगा, तो इसीलिए मैंने इसको रिवर्स में किया है कि जो पीछे से जो रिमाइंडर आए वो वन से स्टार्ट हो, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, इसका रिमाइंडर निकालूंगा। अब एस मॉड्यूलो टेन, ओके। अब इसके अंदर हम केसेस लिखेंगे। अब अगर केस ज़ीरो है, मतलब अगर रिमाइंडर ज़ीरो आया तो प्रिंटफ क्या करें, इन वर्ड्स ज़ीरो, ये करना है ना मैं। Then break, हर एक केस स्टेटमेंट के बाद हम ब्रेक का यूज़ करते हैं कि ये वाला केस एंड हो जाए और स्विच के बाहर आ जाए, ठीक है। सॉरी, केस वन, अगर वन रिमाइंडर है तो printf one break. Then case two means अगर रिमाइंडर टू है तो प्रिंटफ क्या करे, two, okay. Then break, Then case three printf क्या करें, थ्री। अगर फोर रिमाइंडर है तो प्रिंटफ क्या करें, फोर, ओके, then break. अगर केस फाइव है तो प्रिंटफ क्या करें, five, okay, then break. Then six, अगर सिक्स रिमाइंडर है तो डायरेक्टली इस कंडीशन पे आ जाएगा, ओके, then six break. अगर सेवन है तो क्या करें, सेवन प्रिंट आउट कर दे, ब्रेक। केस एट, अगर एट है, एट आए तो क्या करें, एट प्रिंट कर दे। अगर नाइन आए तो नाइन प्रिंट आउट कर दे, ओके। अब ज़ीरो से नाइन तक ही होता है ना, तो हमने यहाँ पे हर एक का केसेस बना लिया है। अब मैं क्या करता हूँ यार, यहाँ पे एक स्पेसेस क्रिएट कर देता हूँ कि जो भी इंडिविजुअल डिजिट्स है उसके बीच में स्पेसेस, ठीक है। Then सही है। अब अब क्या करूँगा कि मैं, देखिए मैं क्या करता हूँ कि आपको लॉजिक समझाता हूँ, ठीक है। अब जो फोर थ्री टू वन है, जो रिवर्स नंबर आया हमारा, अब इसके अंदर जाएगा इस स्विच केस के कंडीशन के अंदर। अब four three two one modulo ten, इसका मतलब इसका रिमाइंडर कितना होगा, वन। अब स्विच वन मतलब वन के तरफ जाएगा डायरेक्टली। स्विच केस क्या करता है कि डायरेक्टली उसी कंडीशन पे जाता है, ठीक है। अब वन पे जाएगा तो क्या हो जाएगा, केस वन, अगर वन आए तो क्या प्रिंट करे, वन, ठीक है। अब ऐसे तो सिर्फ एक ही रिमाइंडर प्रिंट आउट हो रहा है, तो अगर सबके लिए हमें प्रिंट आउट करना है तो हम वाइल लूप लगाएंगे, ठीक है। और जो एस की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन ज़ीरो होगी, जब तक ज़ीरो ना हो जाए इसकी वैल्यू, मतलब सारे नंबर ख़त्म ना हो जाए तब तक ये लूप चलता रहे। अब जो अब देखिए अब क्या करूँगा मैं कि जो हर एक हर, हर एक रिमाइंडर होगा, जैसे ये वाला जाएगा इसके अंदर, हर एक रिमाइंडर होगा प्रिंट होने के बाद इस स्विच केस के बाहर आ जाएगा। अब बाहर आ जाएगा तो जो वैल्यू है, मतलब जो नंबर हम एस में स्टोर किए हैं, तो उसको हम टेन से डिवाइड कर देंगे। अब टेन से डिवाइड इसलिए करेंगे कि ये जो नंबर है ये ब्रेक हो जाए, है ना, ब्रेक हो जाए इसका मतलब कि वन हट जाए, उसके बाद से फिर फोर थ्री टू के लिए फिर ये लूप के ऊपर आए। अब ये फोर थ्री टू के लिए चेक करें, फिर फोर थ्री टू इसके अंदर जाएगा, फोर थ्री टू मीन्स जो रिमाइंडर निकलेगा टू, तो डायरेक्टली केस टू पर जाएगा, तो टू प्रिंट आउट करेगा, तो टू प्रिंट आउट करेगा सॉरी। उसके बाद से ये स्विच केस फिर ओवर, then इसके बाद से ये वाले कंडीशन पे जाएगा, फिर ये जो नंबर है टूटेगा, टूटेगा इसका मतलब क्वोशंट उसका जो आएगा वो आएगा फोर्टी थ्री, ठीक है, forty three is greater than zero, then इसके बाद जाएगा, वैसे थ्री प्रिंट आउट होगा, फिर स्विच केस के बाहर जाएगा, फिर इसके मदद से ये वाले जो नंबर है ये टूटेगा, फिर ऐसे तोड़ तोड़ के हमें इसको जीरो के बराबर लेके आना है। अब जीरो के बराबर लेके आ जाएगा तो वाइल लूप से बाहर चले जाएगा और हमारा कंडीशन जो है स्टेटमेंट जो है प्रिंट आउट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम रिटर्न जीरो लिख लेते हैं, ठीक है। अब उसके बाद से मेन फंक्शन को एंड कर देते हैं करली ब्रेसेस लगा के। ओके, तो हमारा कोड हो गया पूरा। अब हम इसे रन करके देखते हैं, देखिए चल रहा है कि नहीं। यहाँ पर यार मैंने सेमीकोलन मिस किया है, ठीक है, सॉरी। यहाँ पे केस डबल ई आ गया है, अब शायद चल जाए। ओके, सो मैं लिखता हूँ वन टू थ्री फोर, देखिए वन टू थ्री फोर ऐसे इंडिविजुअल डिजिट्स का हमें वो मिल गया वर्ड। अब five four three three, five four three three आ गया। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले आने वाले वीडियोस के लिए दोस्तों अपडेटेड रहें। Thank you guys.